गुड बॉनिग, आज हम आपकी अनाया सुवराग की हिंदी की पुस्तक ने, आज हम पढ़ेंगे चार अक्षर वाले शब्द, यानि कि पिछली बार हमने पढ़े थे तीन अक्षर वाले शब्द, अगर हम तीन अक्षर में एक अक्षर और जोड़ दें, तो वो आपके चार प्रक्षर वाले शब्दों जाएंगे, तो चलिए हम पहले पढ़ना स्टार्ट करते हैं, पहले हम शब्दों को जोड जोड के पढ़ेंगे, ठीक है, ब, प्लस र, प्लस त, प्लस न, ये हो गया हमारा बरतन, जिस प्रकार ये बरतन का चित्रे हां बना हुआ है, दूसरा चि आजगर, तो ये जो चित्र है किसका है, आजगर, जो एक साफ होता है, नेक्स्ट है हमारा ब, प्लस र, प्लस ग, प्लस द, बर्गद, ये है आपका बर्गद का पीर, दूसरा हम एक बार और पढ़ेंगे, ब, र, ग, द, बर्गद, चलिए, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं, श, प्लस ल, प्लस ज, प्लस म, शल्जम, ये है आपका शल्जम का चित्र, उसी प्रकार नीचे भी आपके कुछ शब्द दे रखे हैं, चारक शरवाले जिनें आपको पढ़ना है, चलिए, फटा-फट हम एक बार पढ़ लेते हैं, इसे, चम, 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 पत, जड, पत, ज और जगर अजगर, सरपट सरपट, कतरन कतरन, जटपट जटपट, नटखट नटखट, अनबन,नबन, कसरत कसरत, थरमस थरमस, तशकर तशकर. इसी प्रकार से इन शब्दों को आपको भी पढ़ना है, साथ में इन शब्दों को जोड़ कर अपनी हिंदी की कॉपी में आपको होमव करना है, साथ में आपको ये दुबारा से रिवाइस करना है, रीड करना है